भाजपा के पूर्व सांसद बोध सिंह भगत अब कांग्रेस के पाले में चले गए हैं। भगत ने 20 सितंबर को भोपाल में अपने 700 से अधिक कार्यकर्ताओं के साथ पीसीसी चीफ कमलनाथ के हाथों कांग्रेस का दामन थामा। बोध सिंह भगत के कांग्रेस में आते ही चर्चाओं का बाजार तेज हो गया है, तो वहीं लोग इसे कांग्रेस का मास्टर स्ट्रोक भी कह रहे हैं, क्योंकि भगत पूर्व में भाजपा के सांसद रह चुके हैं। अब जब वे कांग्रेस में शामिल हो गए हैं तो ये चर्चाएँ भी खूब हो रही है कि वे क्या सांसद का चुनाव लड़ेंगे। अगर ऐसा होता है कि कांग्रेस पार्टी उन पर विश्वास जताकर उन्हें कटंगी से विधानसभा चुनाव लड़वाकर उन्हीं पर लोकसभा चुनाव का दाव खेलती है तो यह दाव फायदेमंद साबित भी हो सकता है, क्योंकि भगत पूर्व में सांसद रह चुके हैं और उनके पास सांसद होने का अनुभव भी अच्छा खासा है। आपको बता दें, बालाघाट सिवनी लोकसभा सीट में कांग्रेस को सांसद की सीट पर काबिज होने का इंतजार पिछले दो दशक से भी अधिक से करना पड़ रहा है। ऐसे में कांग्रेस का इंतजार काफ़ी लंबा हो चला है और इस बार सांसद सीट पर अपना कब्जा करने के लिए पार्टी पूरी तरह से एड़ी चोटी का जोर लगाएगी। जब पूर्व सांसद कांग्रेस के खेमे में चले ही गए हैं तो जीत के लिए इससे बेहतर मौका और दूसरा हो भी नहीं सकता। लेकिन इस सब के इतर अब ये चर्चाएँ भी तेज हो गई है कि जहाँ भरे मन से बालाघाट और महाकौशल के गद्दावर नेता कहे जाने वाले गौरीशंकर बिसेन जो विधानसभा चुनाव नहीं लड़ने की बात कह चुके हैं, तो क्या वे भाजपा से लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, क्योंकि गौरीशंकर बिसेन भी पूर्व में सांसद रह चुके हैं। और अगर ऐसा होता है कि बिसेन भाजपा से और बोध सिंह भगत कांग्रेस से लोकसभा चुनाव लड़ते हैं तो यह चुनाव भाऊ बनाम भाऊ रहेगा।